दोस्तों, ये मोबाइल लोन एप्लीकेशन 4.6 की रेटिंग के साथ में आती है। स्टार्टिंग के जो रिव्यू हैं वो एकदम बेहतर है। अपने अबाउट सेक्शन में ये एप्लीकेशन क्लियर मेंशन करती है, अगर आप यहाँ से लोन लेते हैं तो आपको कम से कम तीन हज़ार का लोन मिलेगा और अधिकतम जो लोन मिलेगा वो पचास हज़ार का मिलेगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। अगर आप बात करेंगे टेन्योर की, पूरे तरीके से इन्होंने बताया है कि आपको मिनिमम टेन्योर 95 डेज और मैक्सिमम टेन्योर 365 डेज मिलेगा। अगर इंटरेस्ट रेट की बात करें तो इन्होंने क्लियर मेंशन किया है यहाँ पर एपीआर जो यहाँ पर मिलेगा per annum interest of rate जो है 22%, ठीक है। ये जानकारी इन्होंने यहाँ पर प्रॉपर तरीके से दी हुई है। अब दोस्तों, ये मोबाइल लोन एप्लीकेशन कुछ ही दिन पहले ही पब्लिक की है। अगर इस मोबाइल लोन एप्लीकेशन पर डॉक्यूमेंटेशन की बात करोगे आप, पैन कार्ड, आधार कार्ड और केवल आपकी सेल्फी बताई है कि ये एप्लीकेशन लेगी। आप यहाँ पर अच्छे तरीके से देख लीजिएगा, ये सारी डिटेल इन्होंने यहाँ पर फिल कर रखी है, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए अपने अबाउट सेक्शन में इनकी डिटेल्स को देख करके आप पूरे तरीके से आ, सोचेंगे कि हाँ भाई बहुत अच्छी एप्लीकेशन है, इस पर हमें पैन कार्ड, आधार कार्ड लगा देना चाहिए, आसानी से एक ये आपको बड़ा अमाउंट दे देगी, आपके माइंड में ऐसा कुछ आएगा। लेकिन जब आप इस पर अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड लगाएंगे, आपको मे बी सात दिन या पंद्रह दिन के लिए हज़ार, दो हज़ार, हद से हद पाँच हज़ार रुपये दे दिए जाएंगे और आपसे सात दिन और पंद्रह दिन के बाद में एक हैवी वसूली की जाएगी, पाँच हज़ार का दस हज़ार, दस हज़ार का बीस हज़ार, इस प्रकार की वसूली आपसे की जाएगी। भुगतान नहीं करोगे आपको हरास किया जाएगा, आपको डराया जाएगा, आपके मान सम्मान को पूरे तरीके से खंडित किया जाएगा, आपको कहा जाएगा कि भाई आप इमीडिएट बेसिस पर भुगतान कीजिए, आपको जेल हो जाएगी अगर आप भुगतान नहीं करते हैं, आपके ऊपर लीगल कार्रवाई हो जाएगी, आपके ऊपर फलाना हो जाएगा, आपके ऊपर ढिमाका हो जाएगा। पूरे तरीके से इनके जो एजेंट हैं आपको लगातार कॉल करेंगे, ना तो दिन देखेंगे ना रात देखेंगे, आप पूरे तरीके से परेशान हो जाओगे। इस परेशानी से बचने के लिए आप एक एप्लीकेशन का पैसा दोगे, आप फिर दूसरी से लोगे, दूसरी का दोगे, तीसरी से लोगे, तीसरी का लोगे, चौथी से दोगे, मतलब एक तरीके से आप इस ट्रैप में फंस जाओगे। और ये ट्रैप इतना खतरनाक आपके लिए हो सकता है, आपने कभी नहीं सोचा होगा। आज से काफ़ी टाइम पहले बहुत से लोगों ने इन मोबाइल लोन एप्लीकेशन से प्रताड़ित होकर सुसाइड्स किए हैं।
आज से बहुत टाइम पहले ये एप्लीकेशन फर्जीवाड़ा कर रही हैं, ये आपके मुँह फोटो बनाती है, ये आपको प्रॉपर तरीके से ब्लैकमेल करती हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो पूरी तरह से इस एप्लीकेशन ने प्रॉपर डिटेल ली हुई है। आप यहाँ पर देखिए, यहाँ से हर एक परमिशन आपसे ली है आपकी डिवाइस की, कैलेंडर की परमिशन, कैमरे की परमिशन, कॉन्टैक्ट की परमिशन, लोकेशन की परमिशन, माइक्रोफोन की परमिशन और टेलीफोन परमिशन, एसएमएस परमिशन। अब आप मुझे एक बात बताओ, इनका काम है पैन कार्ड, आधार कार्ड पर लोन देने का, ठीक। अब इस सब की इनको क्या जरूरत है भैया? वेबसाइट लॉन्च कर दो, वेबसाइट के थ्रू लोन दे दो। ना ना ना, इनको तो आपका डेटा कलेक्ट करना है। और बहुत सारे टेक यूट्यूबर कहेंगे भाई एप्लीकेशन को स्मूथ चलाने के लिए ये परमिशन देना अनिवार्य है। डेफिनेटली एप्लीकेशन को स्मूथ चलाने के लिए परमिशन लेना अनिवार्य है, लेकिन एप्लीकेशन पर भी डिपेंड करता है कि वो किस टाइप की एप्लीकेशन हो सकती है, राइट, इसके लिए अनिवार्य है, ठीक है। तो लोगों को एकदम सही और सटीक जानकारी दें, वो ज़्यादा बेटर है। अब आप में से बहुत सारे ऐसे व्यक्ति होंगे जो कि रिव्यू देखते हैं मोबाइल लोन एप्लीकेशंस के, लेकिन उन्हें एग्जैक्ट वे में जानकारी नहीं मिल पाती है। क्यों नहीं मिल पाती है? क्योंकि कुछ घटिया यूट्यूबर्स ने, क्योंकि कुछ तथाकथित फाइनेंशियल एडवाइजर्स ने अपने आप को इन मोबाइल लोन एप्लीकेशन के साथ में बेच दिया है, राइट। यहाँ पर जो भी जानकारी दी जाती है वो एकदम क्लियर कट दी जाती है। हम किसी भी कंपनी का प्रसार प्रचार नहीं करते, चाहे कोई जेन्युइन हो चाहे कोई रियल हो। हमारा काम है आपको जानकारी देना, अवेयर करना प्रॉपर तरीके से, ठीक। अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन आया होगा, ये जो मोबाइल लोन एप्लीकेशन है financial cash, क्या ये पूरे तरीके से जेन्युइन है? भैया पूरे तरीके से फर्जी एप्लीकेशन है, पूरे तरीके से फेक एप्लीकेशन है। रियल और फेक का अंतर सिर्फ इतना होता है, अगर कोई अपने आप को एनबीएफसी ऑथराइज बता रही है तो उसके कहने पर मत जाइए। आप देखिए वो आपको लोन प्रोवाइड करा रही है, क्या किसी प्रकार का कोई वो आपको लोन सैंक्शन लेटर प्रोवाइड करा रही है, उसमें प्रॉपर तरीके से जो अबाउट में इंफॉर्मेशन दी है उसके आधार पर आपको लोन दे रही है, क्या उसकी जो एनबीएफसी है वो आरबीआई की वेबसाइट पर पूरे तरीके से ऑथराइज है, रजिस्टर्ड है, अपडेटेड है। ये सारी चीज़ें आपको चेकआउट कर लेनी चाहिए। आपको बगैर सोचे समझे किसी भी एप्लीकेशन पर आवेदन नहीं करना चाहिए। अब तक इस एप्लीकेशन को लगभग दस हज़ार लोग डाउनलोड कर चुके हैं। टोटल रिव्यू की अगर आप बात करोगे यहाँ पर अब तक 104 इस एप्लीकेशन को रिव्यू मिल चुके हैं। यहाँ पे आपको एक चीज़ और मैं दिखाता हूँ दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे पॉजिटिव सेक्शन। यहाँ पे बताओ ये इंडिया में काम कर रही है और इस टटपूंजिए का नाम देखिए क्या लिखा हुआ है इसने भैया, और, और रिव्यू देखिए रिलायबल एप्लीकेशन। भाई ये जो पेड रिव्यू तुम लोग करा रहे हो ना, इनसे कोई फायदा नहीं है, ठीक है, इनसे किसी प्रकार का कोई फायदा नहीं है। लोगों को लूटना बंद करें, लोगों के साथ में फर्जीवाड़ा करना बंद करें। वो ठीक नहीं होता है। आप देखिए यहाँ पर अब बहुत से ऐसे व्यक्ति भी होंगे जो कि ये क्रिटिकल सेक्शन में भी ज़्यादा रिव्यू नहीं है, जो कि लोन तो नहीं लेना चाहते होंगे, फिर भी उनके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा अमाउंट। तो मैं उनसे यही कहूँगा कि भैया अगर आप इस एप्लीकेशन से ऑलरेडी लोन ले चुके हैं हज़ार दो हज़ार का, आपसे कोई हैवी अमाउंट मांगा जा रहा है, आप किसी व्यक्ति को एक भी रुपया ना दें और जितना हो सके अपने रिलेटिव को अवेयर करें। आपको इमीडिएट बेसिस पर cyber crime dot G O V dot I N पर जाकर के कंप्लेंट रजिस्टर्ड करा देनी चाहिए और उस कंप्लेंट की कॉपी अपने सभी रिलेटिव में सेंड कर देनी चाहिए कि भाई देखिए ये एप्लीकेशन हमें प्रताड़ित कर रही है, ये एप्लीकेशन आप हमें मतलब पूरे तरीके से दावा कुछ करती थी और इसने किया क्या और अब हमें पूरे तरीके से ये लोग ब्लैकमेल कर रहे हैं। ठीक है, ये आप पूरे तरीके से अपने रिलेटिव वगैरह को अच्छे से समझा दीजिए, वो डेफिनेटली समझ जाएंगे। ठीक है, नौ के सौ देने की कोई ज़रूरत नहीं है, एक रुपया मत दो, जो करेगी भैया कर लेने के। ये चार दिन कॉल करेंगे, पाँच दिन कॉल करेंगे, छठे दिन कॉल करेंगे, और जब आप इनसे खुलकर के बात करना शुरू करोगे, डरना बंद कर दोगे, डेफिनेटली कभी आपके पास में कॉल नहीं करेंगे। ये भी आप बात ध्यान रखिएगा। अगर आप इनसे डरोगे ये आपको डराएंगे, अगर आप इनसे घबराओगे पूरे तरीके से ये आपके ऊपर और चढ़ेंगे। ये कहता हूं अगर कोई व्यक्ति इनसे बहस करेगा तो खामखा बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है, इनसे बहस करने की ज़रूरत नहीं है, इनकी कॉल्स को इग्नोर कर दो और ट्रू कॉलर वगैरह कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करो जो कि कॉल वगैरह ब्लॉक करती हो, उस एप्लीकेशन से कॉल ब्लॉक कर दो। और अब तो एप्लीकेशन भी डाउनलोड करने की आपको ज़रूरत नहीं है, आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर ही काफ़ी ऑप्शंस आते हैं कि आप अननोन कॉल्स को ब्लॉक कर सकते हैं, तो सेटिंग्स में जाकर के वो सभी ऑप्शंस को चेकआउट कर सकते हैं। कॉल सेटिंग में आपको ये ऑप्शन मिल जाएंगे, आप जा करके वहाँ से सारा प्रोसेस कर लो। ये जो घटिया एप्लीकेशन से इनसे बच के रहो। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये जो रिव्यू है मेरा आपको पसंद आया होगा। और जो भी व्यक्ति इससे लोन ले चुके हैं, बिल्कुल ये मान लो कि पूरे तरीके से आपका जो लोन है वो माफ़ हो चुका है। गुड न्यूज़, ठीक है, आपके लिए तो यही है। आपका और ध्यान रखना, अगर सिविल में किसी के अपडेट दिखाता है ये एप्लीकेशन तो हाल तो दिखाएगा नहीं, फिर भी एक बार आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर सिविल में अपडेट दिखा रहा है तो पूरे तरीके से आप इनके ऊपर कंज्यूमर फोरम में जाइए, फिर भी आप केस कर सकते हैं अगर ये गलत करते हैं। सिंपल वे तो यही है। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करके जाएं, अच्छा नहीं लगा है डिसलाइक करके जाएं। कोई सुझाव देना चाहते हैं आप सुझाव दीजिए, जिससे कि हम अपने कंटेंट को और बेहतर कर सकते हैं। और अपने सुझाव जो भी आप दें, आप हमें ट्विटर के माध्यम से दे सकते हैं, कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं, ईमेल के माध्यम से दे सकते हैं। आपके सुझाव हमारे लिए बहुत बहुमूल्य हैं। और किसी भी कंपनी के रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन देना चाहते हैं आप ईमेल कीजिए, ट्वीट कीजिए, आप हमारे इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो करके डिटेल्स दे सकते हैं। मैंने अपने सभी सोशल मीडिया अकाउंट के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिए हैं और मेरा एक टेलीग्राम पर भी चैनल है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही वीडियो के पिन कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम। Financial cash loan app का रिव्यू आपको समझ में आ गया होगा, फर्जी एप्लीकेशन है, फ्रॉड एप्लीकेशन है, यही मैं आपसे कहूँगा। धन्यवाद।